नमस्कार, Lakhisarai live देख रहे हैं, मैं हूं संजीव कुमार। Lakhisarai में बीते 5 दिसंबर को रामगढ़ चौक थाना क्षेत्र के परसावां गांव के समीप युवक को गोली मारकर जख्मी करने के मामले का एसआईटी ने खुलासा कर लिया है। एसआईटी ने घटना में शामिल शूटर और बाइक चलाने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने यह कार्रवाई महज छत्तीस घंटे के अंदर की है। पुलिस ने गौनगर गांव निवासी अशोक यादव के पुत्र रणवीर कुमार एवं कुरौता गांव के लोकेश यादव उर्फ कैलाश कुमार को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने घटना में प्रयुक्त हीरो पैशन प्रो बाइक को भी बरामद किया है। एसपी पंकज कुमार ने बताया कि सिकंदरा थाना क्षेत्र के गौनगर निवासी अशोक यादव और जख्मी मनोज पासवान में जमीन विवाद कई सालों से चला आ रहा है। बीते तीन मई 2022 को इसी विवाद में अशोक यादव के पुत्र विकास कुमार की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में कामेश्वर पासवान और उनका पुत्र अजीत पासवान, मनोज कुमार, अमित कुमार समेत दो अज्ञात पर मामला दर्ज किया गया था। इस मामले में कामेश्वर पासवान को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। इसी प्रतिशोध में अशोक यादव के पुत्र के द्वारा मनोज कुमार को गोली मारकर जख्मी कर दिया गया है।
टीम के द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए इस घटना में शामिल दो अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया। घटना का कारण यह है कि वर्ष 2022 में जो जख्मी है मनोज पासवान, उसके पक्ष के द्वारा प्राथमिकी अभियुक्त अशोक यादव के पुत्र की हत्या जमीन विवाद में की थी। पुलिस ने जो अभी तक जानकारी एकत्रित की है उसके अनुसार मनोज पासवान पक्ष, अशोक यादव पक्ष में जमीन के विवाद को लेकर कई एक मामले दर्ज हैं। वर्ष 2022 में जो हत्या हुई थी अशोक यादव के पुत्र की, उसमें मनोज पासवान के पिता को न्यायिक हिरासत में भी भेजा गया था जमुई पुलिस के द्वारा। वर्तमान में वह मामला न्यायालय में विचाराधीन है। उसी विवाद के चलते यह गोलीबारी की घटना हुई है, जिसमें मनोज पासवान घायल हुआ है। तीन में से दो अभियुक्त की गिरफ्तारी हुई है। घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल बरामद किया गया है। अशोक यादव जिसने यह घटना करवाया है उसकी गिरफ्तारी शीघ्र होगी।
जो गिरफ्तार है सर इसकी क्या भूमिका है?
ये गोली मारने में था। इसमें से लोकेश यादव उर्फ कैलाश का आपराधिक इतिहास है। यह डकैती के केस में भी रहा है, आर्म्स एक्ट के केस में भी यह रहा है।
ये क्या सुपारी इसको दिया गया था?
सब जुड़े हुए हैं आपस में।